ऑप्शन trading के अंदर ऑपरेटर किस तरीके से आपको ट्रैप करता है और आपको बार-बार लॉस कराता है, आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ। अगर आप उन सिनेरियो को ध्यान देते हैं और समझने की कोशिश करते हैं और जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप वो एग्जैक्टली समझते हैं तो आप इस तरह के सिचुएशन से, ट्रैप से बच सकते हैं। बैंक निफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट मैंने लगाया हुआ है और आपको दिखाने वाला हूँ कि मल्टीपल प्लेसेस पे ऑपरेटर किस तरीके से आपको फंसाता है, आपको दिखाता है कि आपका ट्रेड आपकी डायरेक्शन में जा रहा है, लेकिन जहां से आप एंटर करते हैं वहीं से मार्केट जो है रिवर्स करता है। एक एक सिनेरियो डिटेल में समझाऊंगा, तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इसी तरह की फ्री वीडियोस मैं आप लोगों के लिए फ्यूचर में भी बनाता रहूं, क्योंकि चैनल को सपोर्ट मिलेगा तो ही मैं इस तरह की वीडियोस आप लोगों तक लेकर आ पाऊंगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना। देखो, सबसे पहले आप ये देखो मार्केट कहाँ ओपनिंग होती है। ये वाला है, पाँच मिनट का मैंने कैंडल लगाया हुआ है, यहाँ पे मार्केट ओपनिंग होती है। आप वेट करते हो थोड़ा सा इनिशियली और धीरे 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 बाजार क्या होता है, ऊपर की तरफ चलता है। ठीक है, अब कुछ लोग जो है यहाँ पे ट्रैप होंगे इस जगह पे। देखो, इस बुलिश कैंडल को देख के कुछ लोग यहाँ पे एंटर करेंगे, लेकिन हुआ क्या, अगले पाँच छह कैंडल तक चलो यहाँ पे क्या हो गया, कंसोलिडेशन हो गया, आपका प्रीमियम डिके होगा। मान लेते हैं कि आप यहाँ पे एंटर नहीं करते, आप बहुत ही सेफ साइड खेलने वाले हो, आप अच्छे से रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हो और आप यहाँ पे ट्रैप नहीं हुए, तो आप क्या करोगे, इस पाँच छह कैंडल का जो कंसोलिडेशन आया है, या यूं कह लो कि मार्केट थोड़ी देर के लिए रुक गया है, उसके बाद जो ये ब्रेकआउट आया रेजिस्टेंस का, तो आप यहाँ पे बाय जरूर करोगे। अगर है आंसर येस तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना कि इस तरह के सिनेरियो पे मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, सीई बाय करते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि ब्रेकआउट आया, मार्केट भाग जाएगा, वो रिटेस्ट का भी वेट नहीं करेंगे, यहाँ पे बाय करेंगे क्योंकि अच्छा खासा कंसोलिडेशन के बाद मार्केट ने ब्रेकआउट दिया है। जैसे ही वो यहाँ पे बाय करेंगे, यहाँ पे देखो हाई ब्रेक करने के बाद एक कैंडल बनी और सीधा मार्केट नीचे, तो यहाँ पे सारे सीई वाले ट्रैप हो गए। और मार्केट ने क्या किया, यानी ऑपरेटर ने क्या किया, आपको बायर्स को अट्रैक्ट करने के बाद अपने जितना भी उसके पास में आइटम था या यूं कह ले कि कॉन्ट्रैक्ट्स थे, उसको उन्होंने बेच के डंप करके वो निकल गए बाजार से अच्छे खासे प्रॉफिट बना के। ठीक है, बायर्स जानबूझ के ये ऊपर की तरफ मूव लेके आता है ताकि यहाँ पे बायर्स फंसे, उनको बायर्स चाहिए उनका प्रोडक्ट बेचने के लिए, और उन्होंने क्या किया, अपना जितना भी कॉन्ट्रैक्ट था उसको बेच के मार्केट को नीचे वो ले आए। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, एक माइनर सा रेजिस्टेंस बना इस लेवल पे। आप सोचोगे कि भाई ये जब ब्रेक होगा ऊपर की तरफ या नीचे का ये वाला जो सपोर्ट होगा, अगर ये ब्रेक होगा तो मैं एंट्री ले लूंगा, ये नीचे वाला सपोर्ट। ठीक है, हुआ क्या, ऊपर का रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया एक अच्छे खासे बुलिश कैंडल से। आपके मन में फिर लालच आएगा, कुछ सीई बाई करने वाले यहीं ट्रैप हो जाएंगे क्योंकि इस कैंडल के बाद वो बाइंग की एंट्री बनाएंगे। कुछ यहाँ ट्रैप हुए, कुछ लोग बहुत अच्छे से प्ले कर रहे हैं, वो कह रहे हैं नहीं मैं तो रीटेस्ट पे या पुल बैक पे एंट्री लूंगा। आपको एक पुल बैक भी मिला, यहाँ पे एक छोटा सा हैमर जैसा भी पैटर्न दिखा, और जैसे ही ये कैंडल बनेगी या ये हैमर बनेगा, यहाँ पे आधे लोग जो हैं सीई वाले, आधे तो इस कैंडल पे फंस गए और आधे सीई वाले यहाँ एंटर करेंगे कि मूव ना मिस हो जाए, ऊपर की तरफ मार्केट चलने को तैयार है। और आप देखोगे कि मार्केट ने धीरे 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 साइडवेज करके दो तीन बार इसने हैमर बनाया, जितने भी सीई वाले थे सबको ट्रैप किया, इसमें भी ट्रैप हुए होंगे कुछ लोग, और उनको ट्रैप करने के बाद मार्केट सीधा नीचे आपका स्टॉप लॉस फिर से हिट। तो पहला स्टॉप लॉस यहाँ हिट हुआ, दूसरा यहाँ हिट हुआ, फिर से हिट हो गया। अब आपने सोचा जब ये नीचे की तरफ टूट गया है तो भाई अब ये नीचे चलेगा, एक बेरिश कैंडल भी है। तो कुछ पीई वाले, अब नीचे की साइड वाले देखो पीई वाले कैसे फंसेंगे। नीचे की साइड वाले तकरीबन 30-40% लोग तो इसी कैंडल पे एंटर कर जाएंगे, क्योंकि भाई उनको लगेगा अच्छे खासे कंसोलिडेशन के बाद मार्केट नीचे की तरफ जाने को तैयार हुआ है। आधे तो यहाँ फंस गए और आधे कब फंसेंगे जब वो रीटेस्ट का वेट कर रहे हैं कि एक पुल बैक आ जाए। यहाँ पे तीन कैंडल से पुल बैक भी दिखा दिया और उसके बाद मार्केट ने हैमर बनाया कि मैं ऊपर की तरफ चलने वाला हूँ। फिर उस हैमर का लो भी टूटा ताकि मार्केट में और बेरिश सेंटीमेंट लोगों को लगे कि बाजार नीचे ही जाने वाला है। और मार्केट में जैसे ही लोग यहाँ पे पीई और बाय करके यहाँ एंटर हुए, फिर से आपका स्टॉप लॉस हिट और एक दो बुलिश कैंडल बन गया। अब देखो हो क्या रहा है, बुलिश कैंडल बनने के बाद लोगों को लगेगा कि अब नीचे तो गया नहीं, चलो सीई बाय कर लेते हैं। देख रहे हो आपका पॉइंट ऑफ व्यू कैसे बाजार बार बार बदल रहा है। यहाँ पे सीई बाय करवाएगा आपको फिर से, और फिर से देखो कंसोलिडेशन, फिर से साइडवेज हो गया आपका premium decay, and then finally क्या किया उसने, दोबारा नीचे आके आपका स्टॉप लॉस हिट। देख रहे हो आप। अब बचे खुचे लोग, बहुत सारे लोग तो यहीं पे हिम्मत हार चुके होंगे कि भाई अब नहीं हो सकता, मल्टीपल स्टॉप losses हिट हो गए हैं, अब हम मार्केट में एंटर नहीं करेंगे। फाइनली एक बेरिश कैंडल बनी, लोगों को लगा इतनी बड़ी बेरिश कैंडल के बाद तो अब बाजार नीचे ही जाएगा, एक पुल बैक का वेट करते हैं एंड then we will enter. आप क्या करोगे, पुल बैक का वेट करोगे, यानी कि ये देखो एक नीचे आया, उसके बाद छोटा सा पुल बैक लिया और आप इस तरीके से यहाँ पे रेजिस्टेंस बना लोगे। बहुत सारे लोग जो बनाते हैं कि देखो ये वाला पीछे से रेजिस्टेंस आ रहा है और उसके बाद जैसे ही ये वाला कैंडल बनेगा, दिस इस तरह का बेरिश कैंडल, आप यहाँ पे एंट्री लेंगे। एंट्री लेंगे, एक कैंडल का प्रॉफिट, जो स्कैल्पर है वो तो निकल गया प्रॉफिट करके, लेकिन जिसने वन इज टू टू का टारगेट बेचारे ने डिसाइड कर रखा है वो फिर से फंस गया, क्योंकि मार्केट यहाँ पे दोबारा से आके आपका ऊपर स्टॉप लॉस ले जाता है। देख रहे हो, इस तरीके से बाजार आपको ट्रैप कर रहा है। और इस बुलिश सेंटीमेंट को देखने के बाद किसी की हिम्मत होगी कि वो दोबारा एंटर कर जाए इस पोजीशन पे? नहीं एंटर करेगा, फिर मार्केट अपनी डायरेक्शन में। तो देख रहे हो कितनी बार मार्केट ने आपका स्टॉप losses हिट कराया है, मल्टीपल टाइम्स। देखो यहाँ पे हिट हुआ, यहाँ पे आपने ट्रेड किया, यहाँ हिट हुआ, रीटेस्ट पे आपने एंटर किया, यहाँ आपको ऑपरेटर लेके चला गया, बेरिश सेंटीमेंट दिखाया। जो लोग यहाँ एंटर हुए होंगे देख के हर जगह आपको लालच दे रहा है कि देखो घुस जाओ यहाँ पे, ठीक है। ऐसा ट्रेड नहीं किया जाता, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ हर ट्रेड ट्रेड करने के लिए नहीं होता है, हर एंट्री जो है आपको लेनी नहीं होती है। हाई क्वालिटी ट्रेड्स ही आपको प्लान करने होते हैं, जो कि 5 EMA strategy पिछले डेढ़ साल से मैं आपको टेस्ट करके दिखा रहा हूँ। संडे का लाइव सेशन भी मैं कंडक्ट करता हूँ, जहाँ पे पूरा सिस्टम समझाता हूँ कि हाई क्वालिटी ट्रेड्स क्या होता है। 9 से 12 होता है, सिर्फ 10 लोग जो हैं उस सेशन का पार्ट बन सकते हैं। 9 से 12 में 3 घंटे का सेशन कंडक्ट करता हूँ, उसका पार्ट बनना है। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का नंबर मिल जाएगा, स्क्रीन पे भी नंबर फ्लैश हो रहा है नीचे seven three zero double three four three six five two. इस पे कॉन्टैक्ट करके सीखिए कि इस तरह के मार्केट सिचुएशन से कैसे बचा जाता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ 5 EMA से कैसे आप बच सकते थे और आपको एक अच्छा सा प्रॉफिट भी मिल जाता। अगर आप देखोगे यहाँ पे सीई वाले फंसे, उनका तो लॉस हुआ, लेकिन जो 5 EMA से प्ले कर रहे होते तो this is the good time entry करने के लिए। देख रहे हो 5 EMA बना है यहाँ पे, इससे पहले भी 5 EMA बना है। मान लेता हूँ यहाँ पे आपका एक एसएल चला गया, यहाँ भी आपका एक एसएल चला गया, हालांकि ये हाई क्वालिटी ट्रेड्स नहीं है। क्यों नहीं है ये सारे स्टूडेंट्स जानते हैं मेरे संडे सेशन वाले कि ये हाई क्वालिटी ट्रेड्स क्यों नहीं है। लेकिन अगर आप मान लो यहाँ पे आपको हाई क्वालिटी ट्रेड्स आइडेंटिफाई करने नहीं भी आता है तो भी मान लो यहाँ एसएल गया, यहाँ एसएल गया, लेकिन ये वाला जो टारगेट है आपको इन दोनों एसएल्स को रिकवर करके भी दे देगा, प्लस आपको प्रॉफिटेबल बना देगा, क्योंकि आरआर रेशियो क्या है वन इस टू थ्री का। तो यहाँ आपने 1% दिया, या मान लेते हैं यहाँ पे आपने 1% दिया, यहाँ पे आपने 3% यानी वन इस टू थ्री के हिसाब से आपने यहाँ पे निकाल लिया। अब यहाँ पे मैं आपको मार्किंग करके दिखा देता हूँ कि वन इस टू थ्री का टारगेट जो है यहाँ पे मिल गया था। ये देखो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो ये देखो वन इस टू फोर तक गया, लेकिन आप वन इस टू थ्री पे निकलेंगे। पूरा स्विंग जो है आपको पकड़ने की जरूरत नहीं है, ना ही आप पकड़ पाएंगे। तो वन इस टू थ्री जैसे ही हिट होता है आपको निकलना है। इस तरह का हाई क्वालिटी ट्रेड्स आपने सर ये दोनों मना कैसे कर दिया, सीखना है आप इसका स्क्रीनशॉट लो, संडे सेशन का पार्ट बनो, डिस्कस करो कि क्यों ये दो ट्रेड्स छोड़े जाएंगे और यही वाला ट्रेड क्यों प्लान किया जाएगा। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपके साथ, कंप्लीट सिस्टम के साथ समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो ये है एक छोटी सी कोशिश आपको दिखाने की कि ऑपरेटर किस तरीके से बाजार में आपको ट्रैप करता है। अब पुराना वाला मार्केट नहीं रहा कि आप बहुत ही आसानी से बिना किसी ट्रेडिंग एज के ट्रेड करके आप पैसा बना लोगे। अब मार्केट बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो चुका है, एल्गोज आ चुके हैं, मशीन खुद ट्रेड करने लगी है और ऊपर से ऑपरेटर तो है ही। तो इनकी वजह से रिटेलर्स के लिए पैसा निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो गया है, जिसमें मैं आपकी थोड़ी सी असिस्टेंस ज़रूर करना चाहूँगा। अगर आप संडे सेशन का पार्ट बनते हैं तो सीखे कंप्लीट सिस्टम एंड उसके बाद आप देखो कि कैसे कंसिस्टेंट प्रॉफिट निकाला जाता है। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always. और लर्निंग ही आपको एक अच्छा एंड सक्सेसफुल ट्रेडर बना सकती है। Thank you so much.